एक भरा पूरा नगर था, यहाँ एक पंडित रहता था, उसका नाम देवशर्मा था, उसकी पत्नी को बच्चा होने वाला था, समय आया, उसने एक बच्चे को जन्व दिया, वही घड़ी थी, जब एक नेवली को भी बच्चा हुआ, बच्चे को जन्व देते ही नेवली मर गई, नेवली का शिशू अनाथ हो गया, पंडिताइन को दया आ गई, वह छोटे नेवली को घर ले आई, अपने बच्चे के साथ साथ उसे भी दूद पिला थी, उसे तेल उपडन भी लगा थी, इस तरह वह शिशू नेवली की भी मा बन गई थी, उसके मन में मम्ता थी, मम्ता के साथ साथ डर भी था, डर का कारण था, कहीं यह नेवला उसके बच्चे को न काट ले, अपने बच्चे से बढ़ कर तो संसार में कुछ में नहीं है, नालायक, उरूप, मूर्ख, दुष्ट बच्चे को भी देखकर मा का जी जुड़ जाता है, लोग प्रचलेत नीथी के अनुसार, अपने बच्चे की शरीर को जूँ कर मा को असीन सुख मिलता है, इस सुख के आगे चंदन की शीतलता भी फीकी लगती है, एक दिन पंडिताईन को घर में पानी के जरूरत पड़ी, उसका बेटा सो रहा था, उसने उसे पालने में लिटाया, पानी तो भरना ही था, घड़ा उठाया, जाते जाते रुगी, उसने अपने पती से कहा, मुझे पानी भरना है, मैं तालाब की ओर जा रही हूँ, बच्चे का ध्यान रखना, देखना नेवला उसे काट न ले, पती ने उसकी बात नहीं सुनी, इधर पंडितान गई, उधर पंडित किसी काम से निकल पड़ा, उनके जाते ही घर सूना हो गया, घर के समीप ही एक बिल था, उसमें खतरनाक करैद सांप रहता था, अब वह करैद बाहर निकला, शिशू गैरी नींद में था, वह सांप को भला कैसे देखता, माता पिता घर में नहीं थे, शिशू की रक्षा का भार केवल छोटी नेवले पर आ पड़ा, नेवले के सांपने सांप था, सांप उसका जनम जनम का बैरी, नेवले के लिए अपने भाई के जीवन मरण का सवाल था, नेवला जोश में आ गया, वह सब कुछ भूल गया, उसने साहस और ताकत को बडूरा, वह करेत पर तूट पड़ा, नेवले ने सांप के टुकड़े टुकड़े कर दिये, नेवले की विजय हुई, सांप के खून से उसका मूँ लाल हो गया, मानों उसकी जीट की कहानी उसके मूँ पर लिखी थी, नेवला बहुत खुश हुआ, उसमें धीरच ना रहा, वो दोरता हुआ, पंडिताइन के पास पहुँचा, उसने अपनी भाई की जान बचाई थी, पंडिताइन के दूद की लाज रखी थी, नेवला अपनी बहादुरी और विजय की कथा सुनाना चाहता था, पंडिताइन नेवले का मूँ देखा, उस पर खून लगा था, वह घबरा गई, बावली ने सूचा, इसने मेरे बच्चे को काट खाया, उसी का खून लगा हुआ है, अब क्या था, उसने आप देखाना ताओ, घड़ा उठाया, नेवले पर दे मारा, बेचारा नेवला वही खत्ब हो गया, रोती कलबती पंडितायन घर भागी, घर में पालने पर उसका वेटा सुख से सू रहा था, पास ही मरे साब के टुकड़े पड़े थे, पंडितायन अपनी गलती समझ गई, उसके शोख का ठिकाना ना रहा, छाती पीट पीट कर रोने लगी, मैंने अपने नेवले बेटे को खुद ही बाहर डाला, उसने तो मेरे बेटे की जान बचाई थी, और मैंने उसे ही मार डाला, हाई मेरा नेवला, हाई मेरा बच्चा, हाई मेरा बच्चा, बिना सोचे समझे काम करने वाले इस पंडितायन की तरह पच्चता आते हैं, वे अपने पैरू पर खुद ही कुलाडी मार लेते हैं,